दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि किस कॉइन की प्राइस कब पंप होगी और डंप कब होगी, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस कॉइन की प्राइस कब पंप होती है, डंप कब होती है, जिसकी मदद से आप 10 में से 6 या 7 ट्रेड तो सही कर पाएंगे और अच्छा खासा प्रॉफिट भी निकाल पाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। और अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है। और अगर आपने टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उसमें मैं आपको time to time free signal और इंस्टेंट अपडेट देता रहता हूँ। उस चैनल के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों, बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं आपको एकदम बिगिनर लेवल से बताऊंगा कि कॉइन की प्राइस कब पंप होगी, कब डंप होगी। उससे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि मार्केट कितने टाइप का होता है। तो दरअसल मार्केट दो टाइप का होता है, एक होता है बुल मार्केट और एक होता है बेरिश मार्केट। जब प्राइस ऊपर की ओर जाती है, अप ट्रेंड आता है, तो वो होता है बुल मार्केट। और जब प्राइस नीचे की ओर आती है, लोग अपनी होल्डिंग्स को बेचने लग जाते हैं, डाउन ट्रेंड आता है, तो वो होता है बेरिश मार्केट। तो आपको यह तो क्लियर हो गया होगा कि मार्केट कितने टाइप का होता है। अगर आपको यह जानना है कि कौन सा कॉइन पंप होगा, डंप कब होगा, तो इसके लिए आपको मार्केट को एनालाइज करना आना चाहिए। मार्केट को एनालाइज करने के लिए आपको तीन फैक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। पहला होता है टेक्निकल एनालिसिस, दूसरा होता है फंडामेंटल एनालिसिस और तीसरा होता है सेंटिमेंटल एनालिसिस। तो दोस्तों, सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस की बात करते हैं। टेक्निकल एनालिसिस की मदद से आप ये मालूम कर लेंगे कि कौन सा कॉइन पंप होगा और डंप कब होगा। तो आपको टेक्निकल एनालिसिस करने के लिए चार्ट को पढ़ना आना चाहिए, चार्ट को देखना आना चाहिए। चार्ट देखने के लिए सबसे one of the best website है ट्रेडिंग व्यू। ट्रेडिंग व्यू के बारे में मैंने आपको थोड़ा ब्रीफ में एक वीडियो में बताया हुआ है। वो वाला वीडियो है एंट्री और एग्जिट वाला है, जिसको आप देख सकते हो। उसमें मैंने आपको थोड़े इंडिकेटर्स के बारे में बताया है। ट्रेडिंग व्यू में आपको बहुत सारे इंडिकेटर्स मिल जाएंगे जिनकी मदद से आपको ईजिली पता चल जाएगा कि कौन सा कॉइन पंप होगा और कौन सा कॉइन डंप होगा। लेकिन आपको उन इंडिकेटर्स को चलाना आना चाहिए। मैं आपको टाइम टू टाइम अच्छे अच्छे इंडिकेटर्स के बारे में बताता रहूँगा, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसे वीडियो भी मिलते रहेंगे। और इस वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ इंडिकेटर्स के बारे में बताऊंगा बोनस के रूप में, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अगर आप वो वाला वीडियो नहीं देखना चाहते हैं तो भी इस वीडियो में आपको ब्रीफ में पता चल जाएगा। अब दोस्तों, दूसरे एनालिसिस की बात करते हैं, वो है फंडामेंटल एनालिसिस। फंडामेंटल एनालिसिस से भी आप ये मालूम कर लेंगे कि कॉइन की प्राइस पंप कब होगी और डंप कब होगी। इसके लिए आपको बस एक काम ये करना होगा, आपको ये पता करना होगा कि कब कौन से कॉइन में बड़ा इवेंट कब आने वाला है और बड़ा अपडेट कब आने वाला है।
जैसे ही बड़ा अपडेट या कोई इवेंट आता है तो उस कॉइन की प्राइस अप जाती है। इसका एक सबसे बेस्ट एग्जांपल ये है, अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे एक्टिव हैं तो मैंने एक कार्डानो को लेकर एक न्यूज़ या अपडेट आया था, वो बताया था कि कॉइन बेस प्रो में कार्डानो लॉन्च होने वाला है। तो जैसे ही ये अपडेट आया तो कार्डानो की प्राइस कितनी अप हुई, मैंने फटाफट से उसका स्क्रीनशॉट लेके आपको बता भी दिया था। तो दोस्तों फंडामेंटल एनालिसिस भी बहुत ज़्यादा वर्क करता है। तो आपके दिमाग में अब यह आ रहा होगा कि हमें पता कैसे चलेगा कि कौन से कॉइन में बड़ा इवेंट कब आ रहा है, बड़ा अपडेट कब आ रहा है। तो इसके लिए आपको सिंपल सा काम ये करना है, आपको जो भी पर्टिकुलर कॉइन है उसको उनके सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर लेना है। वो लोग छोटे बड़े जो भी अपडेट इवेंट जो भी आते हैं उनके बारे में आपको अपडेट देते रहेंगे। जैसे कोई बड़ा अपडेट या बड़ा इवेंट आए तो आपको उस कॉइन में एंट्री ले लेनी है और जैसे प्राइस ऊपर जाए आपको अपना प्रॉफिट निकाल के निकल जाना है। इतना सा सिंपल सा काम करना है। बहुत सारे लोग प्रॉफिट निकालने के लिए फंडामेंटल एनालिसिस का इस तरीके से भी यूज करते हैं। अब दोस्तों तीसरे एनालिसिस की बात करते हैं, वो है सेंटिमेंटल एनालिसिस। सेंटिमेंटल एनालिसिस की मदद से भी आप कॉइन की प्राइस पंप होने का या डंप होने का पता लगा सकते हैं। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है डोज कॉइन। डोज कॉइन को लेकर मार्केट में इतना सेंटीमेंट हुआ, डोज कॉइन इतना पॉपुलर हुआ, लोग इसको लेकर चर्चा करने लगे, लोगों ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया, तो डोज कॉइन की प्राइस कितनी पंप चली गई। भले ये कुछ भी काम का कॉइन नहीं था, फिर भी इसकी प्राइस ऊपर गई। इसी तरीके से अभी रिसेंट की बात कर लो, बिटटोरेंट में जो ये पंप आया है, बिटटोरेंट की प्राइस ऊपर गई है, वो इसलिए गई है टिकटॉक में बिटटोरेंट को लेकर पॉपुलैरिटी हो रही है, तो वहाँ से बिटटोरेंट में पंप आया है। अब आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि किस कॉइन को लेकर सेंटीमेंट बन रहा है, कौन सा कॉइन लोग डिस्कस कर रहे हैं, कौन सा कॉइन पॉपुलर हो रहा है। तो आपको इसके लिए एक सिंपल सा काम यह करना है, जो भी बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं उनको फॉलो कर लेना है, लाइक इलोन मस्क। ये जैसे ही कोई ट्वीट करते हैं इन कॉइन्स को लेकर तो उन कॉइन्स की प्राइस बहुत अप जाती है। आप डोज कॉइन में भी थोड़ा बहुत अमाउंट होल्ड करके रख सकते हो। जैसे इलोन मस्क कोई ट्वीट करेंगे तो उसकी प्राइस पंप जाएगी, आप अपना प्रॉफिट निकाल के निकल जाना। और एक और बात बताऊँ मैं दोस्तों, जैसे मान लो बिटकॉइन की प्राइस डाउन आती है तो ये बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ अपने बायो में हैश टैग बिटकॉइन या बिटकॉइन के बारे में डालने लग जाते हैं, तो इनके द्वारा सेंटीमेंट बनाए जाते हैं, तो फिर बिटकॉइन की प्राइस वापस से ऊपर चली जाती है। दोस्तों ये इफेक्ट होता है मार्केट में सेंटीमेंट बनाने का, तो आपको इसको भी ध्यान में रखना होगा। अब दोस्तों आपको मैंने तीनों चीज़ें बता दी है। अब आपको मैं ये बताता हूँ कि आपको कैंडल्स को कैसे समझना है, चार्ट को कैसे समझना है और इंडिकेटर्स को कैसे यूज़ में लेना है। तो मैं आपको ट्रेडिंग व्यू पे लेके चलता हूँ। वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। अगर आपके पास ऐसा इंटरफेस नहीं आता है तो आप चार्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना और आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर ऊपर लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे आप किसी भी कॉइन का किसी भी पेयर में चार्ट ओपन कर सकते हो। यहाँ पे आपको दो तरह के कैंडल दिखाई दे रहे होंगे, एक है ग्रीन कैंडल और एक है रेड कैंडल। ग्रीन कैंडल का मतलब होता है कि प्राइस का अप जाना और रेड कैंडल का मतलब होता है प्राइस का नीचे आना। ये तो सिंपल सी बात आपको पता लग गई होगी।
अब मैं आपको कैंडल्स को एनालाइज करना सिखाता हूँ। आपको इसके लिए क्या करना होगा, ऊपर इंडिकेटर्स का ऑप्शन दिया गया है, वहाँ पे एम ए सी डी को सर्च कर लेना है और आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत सेटिंग करनी होगी जो कर लेना, मैंने वो वाले वीडियो में बताया हुआ है, वो वीडियो ज़रूर से ज़रूर देख लेना, पता लग जाएगा। और उस वीडियो में मैंने आपको एम ए सी डी को लेकर पूरी चीज़ें डिटेल में भी बताई है। तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको दो तरह के कैंडल देखने को मिल रहे होंगे, एक ग्रीन कैंडल और एक नीचे रेड कैंडल। यहाँ पे भी आप देख सकते हो जहाँ पे गहरे ग्रीन कैंडल है उसका मतलब ये होता है कि यहाँ बाइंग प्रेशर ज़्यादा है, और ये हल्के ग्रीन कैंडल है इसका मतलब ये है कि बाइंग प्रेशर कम है। और नीचे यहाँ पे ज़्यादा गहरे रेड कैंडल है उसका मतलब ये है ज़्यादा सेलिंग प्रेशर है, और ये हल्के ग्रीन कैंडल हो रहे हैं उसका मतलब ये है कि सेलिंग प्रेशर कम हो रहा है। इतना सा बात आपको समझ में आ गया है। अब आप यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस कर सकते हो, जैसे ये ग्रीन लाइन रेड लाइन को क्रॉस करती है तो प्राइस ऊपर की ओर जा रही है, पंप हो रही है। आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि हमें कैसे मालूम चलेगा कि यार इसके बाद से प्राइस ऊपर जाएगी जाएगी, थोड़ा सा ऊपर जाके भी तो नीचे आ सकती है। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी बोनस टिप देता हूँ। आपको इतना सा करना है कि अगर ग्रीन कैंडल, गहरे ग्रीन कैंडल अप ट्रेंड की तरफ बनने लग जाए, बढ़ते क्रम में बनने लग जाए, तो आपको एंट्री ले लेनी है। उसके बाद प्राइस अप जा सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बढ़ते क्रम में गहरे गहरे ग्रीन कैंडल बन रहे हैं, उसके पास से ये प्राइस ऊपर गई है। तो दोस्तों ये सिंपल सी ट्रिक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.